नमस्कार दोस्तों, Upsc Gyan के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। सीखो और सिखाओ के मोटो से आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो चलिए देखते हैं आज इस वीडियो में क्या है। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले हम आपको बता देना चाहते हैं कि हमारे चैनल पे Indian economy, Indian polity और हिस्ट्री से संबंधित रिवीजन प्रोग्राम चल रही है। साथ ही साथ डेली एमसीक्यू प्रोग्राम चल रही है, Current Affairs MCQ प्रोग्राम चल रही है, डेली Current Affairs प्रोग्राम चल रही है, BPSC मेंस से संबंधित प्रोग्राम चल रही है और हिस्ट्री ऑप्शनल से संबंधित प्रोग्राम चल रही है। ठीक है, और ये हमारा जो वीडियो है, हमारा एमसीक्यू प्रोग्राम जो चल रहा है, ठीक है, उसका सेट Practice set नंबर पाँच है। ये मिसलेनियस एमसीक्यू जो तीस क्वेश्चन का चलता है उसका Practice set पाँच है और सब्जेक्ट वाइज जो है वो अलग से चल रहा है। ठीक है, तो इसका पहला प्रश्न है कि All India Trade Union Congress, ठीक है, के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? B V Giri, S N Dange, Lala Lajpat Rai, N M Joshi, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, लाला लाजपत राय। ठीक है, ये देख लीजिए एक्सप्लेनेशन कि All India Trade Union Congress Bharat के सबसे पुरानी ट्रेड यूनियन है, जिसका गठन उन्नीस सौ बयालीस में दीवान चमन लाल, सॉरी उन्नीस सौ बीस में दीवान चमन लाल, लाला लाजपत राय, एन एम जोशी, जोसेफ बेपिस्टा और अन्य लोगों के द्वारा किया गया। ठीक है, लाला लाजपत राय इसके प्रथम अध्यक्ष बने, वहीं दीवान चमनलाल इसके प्रथम महासचिव बने। ठीक है दोस्त, दूसरा प्रश्न है कि खुदाई खिदमतगार को किसने संगठित किया? अब्दुल गफ्फार खान, महात्मा गांधी, अली बंधु, मौलाना अबुल कलाम आजाद, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, अब्दुल गफ्फार खान। इनको खान अब्दुल गफ्फार खान भी बोलते हैं और इनका दूसरा नाम सीमांत गांधी है। ठीक है, सीमांत गांधी है। इन्होंने उन्नीस सौ उनतीस में खुदाई खिदमतगार संस्था को संगठित किया, जिसे लाल कुर्ती आंदोलन भी बोलते हैं। ठीक है, ये रहा इसका एक्सप्लेनेशन, पढ़ लीजिएगा। और आगे तीसरा क्वेश्चन है कि क्रिप्स मिशन भारत कब आया? ठीक है, फरवरी उन्नीस सौ बयालीस, मार्च उन्नीस सौ बयालीस, अप्रैल उन्नीस सौ बयालीस, मई उन्नीस सौ बयालीस, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, बाईस मार्च उन्नीस सौ बयालीस को सर स्टेफोर्ड क्रिप्स के अध्यक्षता में एक समिति भारत आई थी, मतलब इस समय दिल्ली आई थी बाईस मार्च को। ठीक है, जिसका मुख्य उद्देश्य था कि भारतीयों का सहयोग लेना द्वितीय विश्व युद्ध में, वर्ल्ड वार सेकंड में। ठीक है, जो कि असफल रहा। चौथा प्रश्न है कि सूरत फूट कब हुआ? उन्नीस सौ पाँच, उन्नीस सौ सात, उन्नीस सौ सोलह, उन्नीस सौ उन्नीस, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, उन्नीस सौ सात में। ठीक है, उन्नीस सौ पाँच में स्वदेशी आंदोलन स्टार्ट हुआ, स्वदेशी आंदोलन।
1916 में जो है वो लखनऊ पैक्ट हुआ, ठीक है। उन्नीस सौ उन्नीस में मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड या रोलेट एक्ट या जलियांवाला बाग, ये तीनों हुआ, ठीक है। 1907 में जो सूरत फूट हुई थी गरम दल और नरम दल के बीच में, ठीक है, वह स्वदेशी आंदोलन को किस तरह से चलाए और कहाँ उसका प्रसार हो, इसको लेकर के हुआ था। और उसमें उस सेशन में कौन अध्यक्ष बनेगा, ये भी एक विवादास्पद मुद्दा था, ठीक है। और 1916 में उन दोनों में पैचअप हो गया, मतलब कि गरम दल नरम दल जो थे वो मिल गए, क्योंकि जो गरम दल के नरम दल के नेता थे वो भी शिथिल पड़ रहे थे और गरम दल के नेता थे वो भी शिथिल पड़ रहे थे, ठीक है। पांचवा प्रश्न है कि कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता गांधी जी ने की थी? तो ऑप्शन है गया, बांकीपुर, बेंगा, बेलगाम, फैजपुर, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। 1924 में जो कर्नाटक, सॉरी ऑप्शन बी नहीं, ऑप्शन सी, 1924 में बेलगांव में हुए अधिवेशन की अध्यक्षता गांधी जी ने की थी और ये एकमात्र अधिवेशन था, ठीक है, जिसकी अध्यक्षता गांधी जी ने की थी। ये देख लीजिए इसका एक्सप्लेनेशन और आगे कि 1922 में गया में अधिवेशन हुआ, ठीक है, जिसकी अध्यक्षता चित्तरंजन दास ने की थी, जिसके बाद 1923 में एक स्वराज्य दल का गठन हुआ था। ये असहयोग आंदोलन को स्थगन को लेकर के इसमें प्रस्ताव हुआ था, पास हुआ था। 1912 में बांकीपुर में एक अधिवेशन हुआ था जिसकी अध्यक्षता आर एन मधुकर ने की थी। उन्नीस सौ सॉरी चौबीस में गांधी जी की अध्यक्षता में अधिवेशन हुआ था। वह उन्नीस सौ सैंतीस में जो फैजपुर में अधिवेशन हुआ उसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने की थी और ये एक पहला अधिवेशन था जिसका आयोजन गांव में हुआ था, ठीक है। छठा प्रश्न, चेरनोबिल परमाणु आपदा कब घटित, कहाँ घटित हुआ? फ्रांस, जापान, यूक्रेन, जर्मनी, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, यूक्रेन। सन 1986 में तत्कालीन सोवियत संघ, ठीक है, और वर्तमान के यूक्रेन में एक परमाणु आपदा घटित हुई थी जो विश्व के सर्वाधिक भयानक परमाणु आपदाओं में से एक है, ठीक है। सातवां प्रश्न है कि निम्न निम्नलिखित देशों में से किसे 40 कबीलाओं का देश कहा जाता है? मतलब जिस किस देश का अर्थ 40 कबीलाओं का देश है, ठीक है। कजाकिस्तान, ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, ठीक है, कजाकिस्तान, सॉरी किर्गिस्तान, किर्गिस्तान। इसका एक्सप्लेनेशन देख लीजिए कि जो किर किर्गिज तुर्की शब्द किर्क से बना है, तुर्की शब्द किर्क से बना है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है चालीस, ठीक है। और किर्गिस्तान का एक महाकाव्य जिसे मानस बोलते हैं, उस मानस महाकाव्य में मा, राष्ट्रीय नायक मानस का वर्णन है, ठीक है, जिसने चीनी आक्रमणकारियों से अपने देश की सुरक्षा के लिए चालीस कबीलाओं को एकजुट किया था, ठीक है। अगला प्रश्न है कि यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहाँ? ब्रुसेल्स, पेरिस, रोम, बर्लिन, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, ब्रुसेल्स। बेल्जियम की राजधानी है ब्रुसेल्स, ठीक है। और यूरोपीय संघ के बारे में देख लेते हैं कि एक नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे को मॉस्ट्रिच संधि के द्वारा यूरोपीय संघ का निर्माण हुआ था। इसमें वर्तमान में 27 सदस्य हैं। यूके अर्थात यूनाइटेड किंगडम इसका सदस्यता को त्याग दिया, पहले ये 28 था, अब वो 27 हो गया, ठीक है। नौवां प्रश्न, निम्न में से कौन उत्तर अमेरिका में अवस्थित महान झील नहीं है? जो उत्तर अमेरिका और में अमेरिका और कनाडा के बीच अवस्थित है महान झील, जिसे ग्रेट लेक्स भी बोलते हैं, तो जो पांच लेक्स हैं उनमें से कौन नहीं है ये? इरी, मिशिगन, सुपीरियर, ऑन्टेरियो, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो देखिए इसका आंसर होगा ऑप्शन ई, क्योंकि चारों के चारों ग्रेट लेक्स में है, ठीक है। और देख लीजिए ये कि क्या, सबसे पहले लेक सुपीरियर, ठीक है, Lake Superior, Lake Michigan, Lake Huron, Lake Erie, Lake Ontario, इन पांचों में जो लेक मिशिगन है, ठीक है, वो सिर्फ और सिर्फ यूएसए में है, ठीक है, और बाकी ये चारों कनाडा और यूएसए दोनों में पड़ता है, ठीक है। ये देखिएगा। और इसका कभी-कभी आता है कि पूर्व से पश्चिम, पश्चिम से पूर्व, तो सबसे पहले लेक सुपीरियर, ठीक है, सुपीरियर, फिर मिशिगन, फिर ह्यूरॉन, फिर इरी और उसके बाद ओंटारियो, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। दसवां प्रश्न है, मर्मगांव पतन कहाँ स्थित है? उड़ीसा, गोवा, तमिलनाडु, कर्नाटका, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, गोवा राज्य में मुर्मागांव पतन अवस्थित है, ठीक है। मुर्मागांव पतन मुख्यतः एक निर्यात पतन है जो लौह अयस्क के निर्यात के लिए जाना जाता है। यहाँ से देश का लगभग 40% लौह अयस्क का निर्यात किया जाता है और ये जुआरी नदी के तट पर अवस्थित है। चलिए ग्यारहवां प्रश्न है कि उदारीकरण, निजीकरण और भूमंडलीकरण की नई आर्थिक नीति किसके कार्यकाल में घोषित हुई? राजीव गांधी, विश्वनाथ प्रताप सिंह, नरसिम्हा राव, इंद्र कुमार गुजराल, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, नरसिम्हा राव। 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को एलपीजी रिफॉर्म्स, जिसे उदारीकरण, निजीकरण, भूमंडलीकरण के नाम से भी जानते हैं, की घोषणा की गई थी।
इस टाइम मनमोहन सिंह जो थे वो वित्त मंत्री थे, वहीं नरसिम्हा राव प्रधानमंत्री थे। बारहवां प्रश्न है कि संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान को कब अंगीकृत किया गया? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास। यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि हमारा जो पहला संविधान सभा का बैठक हुआ था वो नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को हुआ था, देश आजाद पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ और छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा ने संविधान निर्माण का कार्य पूरा किया और उसी टाइम उसे अंगीकृत भी किया था, ठीक है, और उसके कुछ भाग को लागू किया था, ठीक है, कुछ भाग को, और पूर्ण रूप से लागू 26 जनवरी 1950 को। हमारा पूरा संविधान 26 जनवरी 1950 से लागू हुआ, जबकि उसके कुछ भाग पहले ही 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास से लागू हो चुके थे, ठीक है। तेरहवां प्रश्न है, निम्न में से किसे भारत में नागरिकता निर्धारण का अधिकार प्राप्त है? मतलब भारत के नागरिक कौन हो सकते हैं या नहीं हो सकते हैं का डिसीजन कौन लेता है? राष्ट्रपति, संसद, केंद्रीय मंत्रिपरिषद, न्यायालय, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, ठीक है, संसद। संविधान के अनुच्छेद ग्यारह के तहत ये बोला गया कि जो संसद है वह इस बात का निर्धारण करेगी कि कौन भारत का नागरिक होगा और कौन नहीं होगा, ठीक है। चौदहवां प्रश्न है, कल्याणकारी राज्य की संकल्पना का समावेश भारत के संविधान में निहित है, वह किसमें है निहित है? राज्य के नीति निर्देशक तत्व में, प्रस्तावना में, मूल अधिकार में, मूल कर्तव्य में, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, राज्य का नीति निर्देशक तत्व जो कि भाग चार है छत्तीस से इक्यावन आर्टिकल के बीच, वह इस बात को प्रदर्शित करता है कि भारत एक कल्याणकारी राज्य होगा, ठीक है। इसमें कैसे शासन किया जाए, कैसे कानून बनाया जाए, विधि व्यवस्था को कैसे किया जाए, इसका निर्देश लिखा हुआ है कि कानून बनाने के समय में किन किन बातों का ध्यान रखेगी सरकार, चाहे वो केंद्र सरकार हो चाहे राज्य सरकार हो, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि भारत का प्रधानमंत्री डैश होता है, निर्वाचित होता है, मनोनीत होता है, चयनित होता है, नियुक्त होता है, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा, सोच के बताइए क्या होगा। इसका आंसर डी होगा, नियुक्त होते हैं। भारत के प्रधानमंत्री को संविधान के आर्टिकल चौहत्तर ए के तहत राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। देखिए निर्वाचन कैसे, भारत के प्रधानमंत्री का निर-, अगर वो लोकसभा के सदस्य हैं तो उनका लोकसभा सदस्य के रूप में निर्वाचन होता है, ठीक है, लोकसभा सदस्य के रूप में।
और या तो फिर राज्यसभा से भी हो सकते हैं निर्वाचित, ठीक है, लेकिन सदस्य के रूप में, प्रधानमंत्री के रूप में निर्वाचन नहीं होता है, ठीक है। और उसके बारे में पूरा एक्सप्लेनेशन चौहत्तर ए में दिया हुआ कि संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर ए में ये व्यवस्था दी गई कि राष्ट्रपति की सहायता करने और तथा उसे सलाह देने के लिए एक मंत्री परिषद होगा जिसका प्रमुख प्रधानमंत्री होगा। देखिए, राष्ट्रपति इस मंत्री परिषद के सलाह के अनुसार कार्यों का निष्पादन करेगा एवं राष्ट्रपति ऐसे व्यक्ति को प्रधानमंत्री नियुक्त करेगा, यहाँ देख लीजिए नियुक्त करेगा, नियुक्त करेगा जिससे लोकसभा में बहुमत दल या दलों का समर्थन प्राप्त हो, ठीक है। सोलहवां प्रश्न, शरीर के सभी अंगों का तापमान बनाए रखने में कौन मदद करता है? यकृत, रुधिर, हृदय, गुर्दा। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, रुधिर। ब्लड सर्कुलेशन हो करके हमारे बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन किया जाता है। हृदय ब्लड पंपिंग का काम करती है, यकृत और जैसे कि हमारे वसा को स्टोर इत्यादि करने का काम करती है, और गुर्दा फिल्ट्रेशन का काम करती है। गुर्दा को इंग्लिश में किडनी बोलते हैं, ठीक है। सत्रहवां प्रश्न, निम्न में से किसकी मात्रा अम्ल वर्षा में सबसे अधिक होती है? एच सी एल मतलब hydrochloric acid, H N O three, H two S O four, H two C O three, इनमें से कोई नहीं, एक सौ एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, H two S O four. देखिए एच टू एस ओ फोर की मात्रा जो होती है वो पैंसठ परसेंट होती है, एच सी एल की मात्रा पाँच परसेंट होती है और एच एन ओ थ्री की मात्रा तीस परसेंट होती है। इस तरह अम्ल वर्षा में मात्रा होती है इन तीनों एसिड्स की। अठारहवां प्रश्न, सुल्तानपुर पक्षी अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? चंडीगढ़, भरतपुर, गुड़गांव, गांधीनगर, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, गुड़गांव। दिल्ली से करीब 60 किलोमीटर दूर स्थित है सुल्तानपुर पक्षी अभ्यारण्य। भरतपुर में भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य है, ठीक है। और ये एक यूनेस्को हेरिटेज साइट भी है। अब आगे है उन्नीसवां प्रश्न, जमनालाल बजाज किस क्षेत्र में दिया जाता? जमनालाल बजाज पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? गांधीवादी विचारों को बढ़ावा देने हेतु, विज्ञान के क्षेत्र में, खेलकूद के क्षेत्र में, नवाचार के क्षेत्र में। नवाचार मतलब हो गया यहाँ इनोवेशन, ठीक है, इनोवेशन, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, ठीक है। गांधीवादी विचारों को बढ़ावा देने हेतु एवं सामुदायिक एवं सामाजिक विकास के को बढ़ावा देने हेतु सन उन्नीस सौ अठारह अठहत्तर में सॉरी जमनालाल बजाज फाउंडेशन द्वारा जमनालाल बजाज पुरस्कार की शुरुआत की गई, ठीक है। विज्ञान के क्षेत्र में कलिंग पुरस्कार दिया जाता है, खेलकूद के क्षेत्र में द्रोणाचार्य, अर्जुन इत्यादि पुरस्कार दिए जाते हैं। बीसवां प्रश्न, विश्व युवा कौशल दिवस कब मनाया जाता है?
पंद्रह जुलाई, ग्यारह जुलाई, बारह जनवरी, तेरह, सत्रह जुलाई, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए पंद्रह जुलाई, मतलब आज के दिन विश्व युवा कौशल दिवस मनाया जाता है, ठीक है। ग्यारह जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस, ठीक है, विश्व जनसंख्या दिवस। बारह जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस, ठीक है, स्वामी विवेकानंद के जन्म दिवस पर, ठीक है। और सत्रह जुलाई को जो है वो विश्व अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस, world day for international justice मनाया जाता है, ठीक है। इक्कीसवां प्रश्न है, देखिए दोस्तों बीस जो हमारा प्रश्न था, ठीक है, अब से हमारा जो एमसीक्यू सीरीज आएगा उसमें बीस प्रश्न स्टैटिक रहेंगे, ठीक है, पांच प्रश्न करंट अफेयर्स के रहेंगे पच्चीस, और जो बिहार स्पेसिफिक देखते हैं उनके लिए पांच प्रश्न रहेगा, टोटल तीस प्रश्न। अगर जो बिहार स्पेसिफिक एग्जाम को नहीं देते हैं वो पच्चीस प्रश्न के बाद छोड़ सकते हैं इस वीडियो को देखना, और जो बिहार स्पेसिफिक देखते हैं उसे पूरा प्रश्न देखना चाहिए, ठीक है। तो इक्कीसवां प्रश्न, हाल ही सुर्खियों में रहा करण चार क्या है? मिसाइल एक ऐप है, गन्ने की इक्कीस में, कोरोना के वैक्सीन, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो देखिए चूंकि गन्ने की प्रोडक्टिविटी मतलब गन्ना का जो उत्पादकता और उससे जो चीनी की रिकवरी होती है मतलब शुगर रिकवरी वो कम होता है, इसको लेकर के एक नई वैरायटी का निर्माण किया गया था जिसे करण फोर का नाम दिया गया। तो इस तरह इसका आंसर होता है गन्ने की एक किस्म, ठीक है। बाईसवां प्रश्न, हाल ही सुर्खियों में रहा हैगिया सोफिया किस देश में अवस्थित है? सऊदी अरबिया, इजराइल, ईरान, तुर्की, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, ठीक है, तुर्की। हाल ही में तुर्की ने वहां पे जो एक मस्जिद है जिसे हैगिया सोफिया बोलते हैं उससे संग्रहालय के रूप में परिवर्तित करने का निर्णय लिया है। यह हैगिया सोफिया जो मस्जिद है वो पहले किसी टाइम में क्रिश्चियन चर्च को करती थी। अब तेईसवां प्रश्न है, चिनूक हेलीकॉप्टर को किस देश से खरीदा गया? हाल ही में देखे होंगे भारत चाइना के बीच हुए विवाद में चिनूक हेलीकॉप्टर बहुत सुर्खियों में रहा था, तो इसे किस देश से खरीदा गया? रूस, फ्रांस, अमेरिका, इजराइल में से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी अमेरिका। अमेरिका से चिनूक और अपाचे दो हेलीकॉप्टर खरीदा गया, ठीक है। चौबीसवां प्रश्न, हाल ही में किस आईआईटी के द्वारा शुद्ध नामक सैनिटाइजिंग डिवाइस को बनाया गया? IIT Kanpur, IIT Madras, IIT Roorkee, IIT Delhi, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, आईआईटी कानपुर द्वारा शुद्ध नामक एक sanitising device, UV enabled sanitising device का निर्माण किया गया, जो 10 बाय 10 के कमरे को कुछ मिनटों में ही सैनिटाइज कर देगी, ठीक है। पच्चीसवां प्रश्न, कोवैक्सीन नामक कोरोना वैक्सीन का निर्माण आईसीएमआर और किस कंपनी के द्वारा किया जा रहा है? Cipla, Bharat Biotech, Serum Institute of India, Zydus Cadila, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, भारत बायोटेक और आईसीएमआर ने मिल करके कोवैक्सीन का निर्माण किया है, जिसका फेज वन ट्रायल इस मंथ से स्टार्ट हो रहा है और बोला जा रहा है, ऐसा बोला जा रहा है कि पंद्रह अगस्त को इसको रिलीज किया जाएगा। अब रिलीज किस संदर्भ में, ये इसकी क्लैरिटी नहीं है, ठीक है। तो ये याद रखिए, कोवैक्सीन हमारा इंडिया की तरफ से एक कोरोना वैक्सीन को लेकर के कैंडिडेट है। अब आगे देखते हैं, होप करते हैं सब बेहतर रहे, ठीक हो जाए और वैक्सीन का निर्माण सफल परीक्षण हो जाए। चलिए छब्बीसवें प्रश्न की ओर। अब से जो बिहार स्पेसिफिक है वही पांच क्वेश्चन को देखेंगे और जो नई बिहार के एग्जाम्स को देते हैं वो इसको छोड़ सकते हैं। तो छब्बीसवां प्रश्न है कि देशेर कथा के लेखक कौन है, ठीक है। राजेंद्र प्रसाद, निवारण चंद, मुरली मनोहर प्रसाद, सखाराम गणेश देउस्कर, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, सखाराम गणेश देउस्कर, ठीक है। उन्होंने देशेर कथा, जिस ये बंगाली नाम है, जिसका हिंदी नाम होता है देश की कथा, का पुस्तक का रचना किया है। इन्होंने इसमें स्वदेशी आंदोलन से संबंधित चीजों का वर्णन किया, ठीक है, अर्थात स्वदेशी आंदोलन इस बुक से प्रभावित थे। सत्ताईसवां प्रश्न है, बिहार में सर्चलाइट समाचार पत्र के संपादक कौन थे? अब्दुल बारी, लंबोदर मुखर्जी, मुरली मनोहर प्रसाद, रामानंद चटर्जी, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, मुरली मनोहर प्रसाद, जो बिहार में सर्चलाइट समाचार पत्र के सबसे ज्यादा दिन तक संपादक रहे हैं और सर्चलाइट समाचार पत्र 1918 से निकलना स्टार्ट हुआ, ठीक है, जो सप्ताह में तीन दिन होता था, 1920 से चार दिन होने लग गया, उन्नीस सौ तीस के दशक से ये दैनिक हो गया, ठीक है। उन्नीस सौ छियासी में इसे डिसकंटिन्यू कर दिया गया, मतलब बंद कर दिया गया, और इसके जगह पटना से हिंदुस्तान टाइम्स अखबार को प्रकाशित किया जाने लग गया, ठीक है। आगे का प्रश्न, अट्ठाईसवां प्रश्न, जनगणना 2011 के अनुसार बिहार का बाल लिंगानुपात है उन्नीस सौ पैंतीस, चौंतीस, उन्नीस सौ तैंतीस, उन्नीस सौ बत्तीस, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, उन्नीस सौ पैंतीस जो है लिंगानुपात है, उन्नीस सौ चौंतीस जो है वो शायद प्रोविजनल था, अब तो शायद चालीस हो गया, इंडिया का सेक्स रेशियो, ठीक है।
आगे देखिए उनतीसवां प्रश्न, बिहार मानवाधिकार आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन? ये दो तीन दिन पहले इसकी घोषणा हुई है और ये समाचार पत्रों में था। तो ऑप्शंस देखते हैं, अशोक कुमार सिन्हा, शिशिर कुमार सिन्हा, विनोद कुमार सिन्हा, अमरेश प्रताप शाही, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा option C, Vinod Kumar Sinha, justice Vinod Kumar Sinha, जो पहले बिहार हाईकोर्ट के जस्टिस हुआ करते थे, ठीक है, अब रिटायर्ड है, उन्हें बिहार मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है, ठीक है। और अशोक कुमार सिन्हा जो हैं वह अभी बिहार के मुख्य सूचना आयुक्त हैं, ठीक है, और ये रिटायर होने जा रहे हैं। शिशिर कुमार सिन्हा BPSC के चेयरमैन हैं, जो 19 जुलाई को रिटायर होने जा रहे हैं, ठीक है। अमरेश प्रताप शाही जो हैं वो बिहार में पटना हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं, ठीक है। तो इस तरह से इसका आंसर क्या होगा, तो सी। अंतिम प्रश्न है, बिहार का कौन सा शहर गंगा के तट पर अवस्थित है? नहीं है। मुंगेर, बेगूसराय, बक्सर, भागलपुर, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ई, क्योंकि चारों के चारों शहर गंगा के तट पर अवस्थित है। देख लेते हैं कुछ शहरों को, ये देखिए इधर से देखिए, बक्सर जो है वो गंगा के तट पर अवस्थित है, इधर पटना हो गया, इधर हाजीपुर हो गया, छपरा इसके गंगा और घग्गर के तट पे है, फिर इधर बेगूसराय हो गया, ठीक है, मुंगेर है, भागलपुर है, इत्यादि कुछ प्रमुख शहर गंगा के तट पे अवस्थित है, ठीक है दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने कटअप को कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। अब आपका कोई क्वेरी हो, कोई सजेशन हो तो उसे भी कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इम्प्रूवमेंट के लिए कुछ सजेशंस दें। थैंक यू दोस्तों।